Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Axial skeleton के बारे में और जानेंगे कौन से अलग अलग बॉन्ड्स कवर होते हैं Axial skeleton के अंदर और डिटेल में स्टडी करेंगे उनके फंक्शंस और लोकेशंस के बारे में। तो हम स्टडी कर रहे हैं SKELETAL SYSTEM की, कि मानव कंकाल तंत्र के बारे में हम विस्तार से चर्चा कर रहे हैं और पार्ट वन वीडियो लेक्चर में भी हमने उसके डिविजन्स के बारे में, क्लासिफिकेशंस के बारे में, स्ट्रक्चर्स के बारे में, फंक्शंस के बारे में सीखा था। तो अब सीखने वाले हैं डिटेल में Axial skeleton के अंदर कौन से बॉन्ड्स कवर होते हैं, उनके फंक्शंस क्या है, लोकेशन क्या है वगैरह को जानते हैं डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PharmaRocks का Android application Google Play Store पर से, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो SKELETAL SYSTEM, तो जब भी बात आती है SKELETAL SYSTEM की, हमारे माइंड में दो चीज़ हमेशा आ जाती है। एक तो बॉन्ड्स, कि जितने भी अलग अलग बॉन्ड्स है कि टोटल हमें पता है कि 206 जितने बॉन्ड्स हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है। तो ये सभी बॉन्ड्स जो है वो इंडिविजुअल होते हैं और उनको करना पड़ता है अच्छे से जॉइंट। अच्छे से जब जॉइंट होते हैं तो ही पूरा हमारा स्केलेटल जो है वो तैयार होते हैं, कि जिसको हमारा कंकाल कहते हैं। तो यहाँ पे जो आप जो उसका पूरा स्केलेटल देख सकते हैं कि जिसके अंदर 206 जितनी हड्डियाँ होती है। तो SKELETAL SYSTEM में मेन दो पार्ट हो गए, एक तो बॉन्ड्स और उसके प्रॉपर जॉइंट्स। तो इस तरह से ये पूरा तैयार होता है। फिर उसके हम फंक्शंस देखें तो मेनली तो हमारे हमें सपोर्ट करने का काम करता है और साथों साथ जो हमारे बॉन्ड्स है वो बने हुए सेल्स के, कि जो उसको हम बॉन्ड सेल्स कहते हैं, साथ ही उनके साथ प्रोटीन फाइबर्स होता है एंड मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम है, फॉस्फेट है वगैरह मिनरल्स भी उनके स्ट्रक्चर के अंदर होता है। और उनका फंक्शन, तो SKELETAL SYSTEM क्या करता है, सपोर्ट करता है एंड साथों साथ हमें प्रोटेक्शन देता है। तो जो हमारी बॉडी के अंदर रही सॉफ्ट टिश्यूज़ वगैरह है उनको अच्छे से सपोर्ट करवाने का काम करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है। तो ये था SKELETAL SYSTEM का इंट्रोडक्शन की जो हमने पार्ट वन में भी सीखा था। तो हमने जाना कि टोटल 206 जितने बॉन्ड्स है हमारे बॉडी के अंदर, उसमें से Axial skeleton कि ये वाला स्केलेटन कि जिसके अंदर टोटल 80 जितने बोन है कि जिसको Axial skeleton कहते हैं, इतना पोर्शन कि जिसके अंदर कवर होता है हमारा स्कल का पोर्शन, spinal column कवर होती है और हमारा Rib cage. उसके साथ Appendicular skeleton देखिए तो ये वाला पोर्शन ये पूरा Appendicular skeleton है और उसके अंदर टोटल 126 जितने bones कवर होते हैं कि जिसके अंदर हमारा लिम्स कि जो हमारे लेग्स का पोर्शन, दोनों लेग्स, दोनों हाथ का पोर्शन और ये गिर्डल के पोर्शन, तो वो बोन हो गए 126 और दोनों का समझो कि हम समेशन कर दे तो 126 प्लस 80 तो वो हो जाएगा टोटल 206। तो अब 206 का हमें अच्छे से हिसाब लगाना है कि कौन किस तरह से टोटल 206 होते हैं। तो शुरुआत करते हैं Axial skeleton से। तो Axial skeleton में हमने देखा कि टोटल 80 जितने bones है Axial skeleton के अंदर। तो Axial skeleton के अंदर कौन से अलग अलग bones कवर होते हैं डिटेल में, तो जो फेशियल bones होते हैं, फेशियल बोन, तो वो है 14। कि यहाँ पे आप देखिए कि आपका जो स्कल का पोर्शन है, स्कल के पोर्शन में जो आगे का हमारा फेस जो बनता है वो पोर्शन में टोटल 14 जितने bones प्रेजेंट है। फिर जो क्रेनियल bones जो कहे जाते हैं कि जो पूरा स्कल का स्ट्रक्चर तैयार होने में हेल्प करने वाले क्रेनियल bones, तो वो होते हैं टोटल 8। फिर Vertebrae मतलब कि हमारा Vertebral column, spinal column भी जिसको कहते हैं, तो ये वाला ये पूरा Vertebral column के अंदर है टोटल 26 bones. Ribs की जो 24 है और एक Sternum, वो दोनों मिलाकर बनाते हैं हमारे Rib cage को। तो Rib cage के अंदर 25। फिर जो Auditory ossicles की जो इनर ईयर के अंदर होते हैं तो उसके अंदर टोटल 6 बोन एंड Hyoid Bone, कि Hyoid Bone है टोटल 1। तो ओसिकल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारे ईयर के अंदर प्रेजेंट होते हैं। फिर Vertebral column, ये वाला Rib cage, Hyoid Bone, तो ये सब का समझो कि हम टोटल करेंगे तो वो मिलेगा हमें 80। तो अब आपके जानना है डिटेल में कि ये 14 क्रेनियल, अ, 14 फेशियल बोन कौन से है, क्रेनियल bones 8 कौन से है, Vertebral column में 26 बोन कहाँ पे आए हैं, Ribs किस तरह से है, Auditory ossicles के नाम वगैरह क्या है एंड Hyoid Bone का एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पे है, वो सब अब आगे जानते हैं डिटेल के अंदर। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं स्कल, कि ये है हमारा स्कल का पोर्शन।
तो स्कल के पोर्शन के अंदर टोटल 22 जितने bones है, टोटल 22 bones, जिसके अंदर क्रेनियल bones जो है वो टोटल 8 है और फेशियल जो है वो 14। तो दोनों का समझो कि हम कैलकुलेट करें तो 14 प्लस 8 is equal to होगा 22। तो जो क्रेनियल और फेशियल बोन जो हमारा स्कल पूरा तैयार करते हैं, तो स्कल क्या है? तो skull is a bony structure. Skull को क्या कहा जाता है? बॉनी स्ट्रक्चर की, जो आप बाजू में डायग्राम के अंदर देख सकते हैं। तो ये वर्ड पे खास मैं हाईलाइट करता हूँ आपके लिए कि जो आपको रिकॉर्ड बुक के अंदर खास नोट डाउन करना होगा कि which of the following is a bony structure. Exam के अंदर एमसीक्यू में पूछा जाए तो स्कल याद रखना है, फिर फेशियल बोन कितने हैं वो आपको याद रखना है कि वो है टोटल 14, और क्रेनियल bones कितने हैं हमारे स्कल के अंदर, तो they are total 8। And that support the face and form a protective cavity for the brain. अब हमें पता है कि ये जो स्कल जो हमारा तैयार हुआ, तो ये जो स्कल क्या करेगा, एक तो सपोर्ट करेगा हमारे फेस को कि जो हमारे इसके ऊपर ही पूरा एसेसरीज जो है वो सेटअप होती है कि हमारी आईज सेटअप होती है, नोज का पोर्शन सेटअप होता है, स्किन के लेयर्स तैयार होते हैं, मसल्स के तैयार तैयार होके पूरा हमारा फेस तैयार होता है। तो साथ ही इसकी जो अंदर कैविटी तैयार होती है उसके अंदर ब्रेन को वो अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखता है। And it is comprise of many bones which are form intramembranous ossification and join by suture, that means a fibrous joint. कि जो तीन टाइप के जो जॉइंट होते हैं उसमें से fibrous joints से ये स्कल के जो अलग-अलग bones है वो एक दूसरे के साथ जॉइंट होते हैं। तो ये जो जितने भी हाईलाइटेड पॉइंट है वो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है फ्रॉम दिस स्लाइड। अब आगे जानते हैं सभी bones को डिटेल में कि क्रेनियल bones टोटल 8 हमने देखा, तो ये 8 क्रेनियल bones कौन से हैं? तो जैसे नर्वस सिस्टम के अंदर आप देखते हैं कि occipital lobe, frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe, तो वो जो रीजन्स तैयार होते हैं ये क्रेनियल bones जो है उनके पर से तैयार होते हैं। तो सबसे पहले देखो आगे की साइड आया हुआ ये एक बोन की जो येलो कलर किया हुआ है दैट इज ए फ्रंटल। ये है फ्रंटल बोन की जो सिर्फ एक ही है। ओसीपिटल भी एक ही है कि जो पीछे की ओर है, देखिए आप ये वाला ओसीपिटल की उसकी भी संख्या एक ही है। फिर इथमॉइड कि ये जो इथमॉइड कैविटी कि जहाँ पे हमारे आईबॉल्स जो है वो सेट होते हैं, तो इथमॉइड। फिर स्फेनॉइड, तो वो भी एक ही है, स्फेनॉइड भी एक ही है। बट आप आगे देखो कि पेरिएटल, तो पेरिएटल जो है वो दो है, एक लेफ्ट साइड की ओर है और एक राइट साइड की ओर, इसके कारण वो दो है। सेम लाइक दैट टेम्पोरल, तो टेम्पोरल भी एक हमारे ये लेफ्ट साइड के पास और दूसरे राइट साइड में। तो एक जो लेफ्ट साइड का जो हमारा ईयर है वहाँ पे ये टेम्पोरल बोन आ गया एक और एक दूसरी साइड से। इस तरह से टेम्पोरल भी दो है, पेरिएटल दो है, जबकि बाकी जितने भी जो चार बोन है वो है एक एक संख्या में, इसलिए फ्रंटल एक, ओसिपिटल एक, ethmoid one, sphenoid also one और ये दो और दो चार, तो चार और चार टोटल आठ बोन यहाँ पे हमारे हो गए अच्छे से क्रेनियल bones. अब जानिए second, that is a facial bones. तो फेशियल टोटल फोर्टीन है, तो वो फोर्टीन किस तरह से तैयार होते हैं? तो वूमर, तो यहाँ पे देखिए ये वाला वूमर कि जो ओनली वन है, तो ये वाला कि जो हमारे नोज के पास जो आप देख सकते हैं तो that is a vomer. उसके बाद मैंडिबल, तो मैंडिबल ये वाला है कि जिसका कलर किया है यहाँ पे पर्पल कलर का जो आप बॉन देख रहे हैं वो है मैंडिबल है। फिर मैक्सिले, तो मैक्सिले जो है वो टोटल दो है कि एक लेफ्ट साइड की ओर का मैक्सिला और दूसरा राइट साइड का। यहाँ पे देखिए कि मैक्सिला में आपको अच्छे से दिखाता हूँ, मैक्सिला का ये जो पोर्शन, तो ये एक लेफ्ट साइड हम यहाँ पे लिखते हैं, तो ये एक राइट साइड का, कि जो ये पूरा ये वाला जो बॉन है कि जो येलो कलर वाला है that is a maxilla. उसके बाद आप देखिए जाइगोमेटिक, तो जाइगोमेटिक भी दो है कि जो ग्रीन कलर वाला जो आप देख सकते हैं this one, तो ये एक लेफ्ट राइट साइड का समझो कि और एक समझो कि हम लिखते हैं लेफ्ट साइड। तो इस तरह से ये वन और ये सेकंड मैक्सिला, उसी तरह से ये सेकंड और ये वन, तो ये टोटल दो हो गए आपके जाइगोमेटिक भी। उसके अलावा नज़ल, तो नज़ल में यहाँ पे जो नोज़ जो हमारा तैयार होता है कि इन्फेरियर नज़ल कॉन्चा और ये नज़ल, तो नज़ल में भी देखो यहाँ पे जो पिंक कलर किया हुआ है लाइट पिंक जैसा, तो ये साइड वाला एक लेफ्ट साइड का एक और एक राइट साइड का एक हम कहें तो वो भी दो है। नज़ल कॉन्चा भी दो है। एंड लैक्रिमल, कि यहाँ पे लैक्रिमल्स जो आप देख रहे हैं कि ये जो लैक्रिमल ग्लैंड्स होती है वहाँ पे ये एक लेफ्ट साइड का और एक राइट साइड का, तो वो भी दो हो गए। एंड पैलेटाइन, तो ये वाला पैलेटाइन की जो रेड कलर का आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो रेड कलर से दिखाया हुआ है ये डायग्राम के अंदर, तो इस तरह से आप ये कलर कॉम्बिनेशन के साथ मैच करके ये सभी bones को अच्छे से जो स्लाइड है उसको पॉज करके देख सकते हैं कि और उसका हम टोटल करें तो ये दो और दो चार, फिर ये छः, आठ, दस, बारह, तेरह और चौदह। तो इस तरह से ये भी हमारा टोटल मैच हो गया about the total fourteen facial bone. तो फोर्टीन प्लस एट वो टोटल हमारे हो गए ये स्कल के ट्वेंटी टू bones. और वो सूटर जॉइंट जो हम कहते हैं कि जो fibrous joints है, तो fibrous joints में भी स्पेशल जो सूटर जॉइंट कहा जाता है उससे ये सब एक दूसरे के साथ अच्छे से जॉइंट हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं। अब बात आती है Vertebral column की, कि जिसको हम spinal column भी कहते हैं, and central axis of the skeleton in all vertebrates. जितने भी वर्टिब्रेट्स है ये सभी के अंदर ये देखो, ये सेंटर जो पूरा कॉलम तैयार होता है कि जो हमें एक सपोर्ट देता है अच्छे से, कि जो हमारा पूरा स्केलेटन तैयार होता है तो उसके अंदर जो सपोर्ट का काम देता है that is a spinal column. The vertebral column provide the attachment to the muscles, support the trunk, protect the spinal cord, nerve roots and serve as a site for haemopoiesis. मतलब कि जो ब्लड सेल्स का जो प्रोडक्शन होता है उसमें भी ये हेल्प करता है। तो सबसे पहले तो हमें अच्छे से प्रोटेक्शन देता है, साथों साथ प्रोटेक्शन किसका करता है तो हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड है उसका अच्छे से ये प्रोटेक्शन करता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड, जिसके अंदर हमने देखा कि नर्वस सिस्टम के अंदर मेन दो पार्ट है और उसमें भी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। तो ब्रेन का प्रोटेक्शन करता है स्कल, और उसके बाद जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड है उसका प्रोटेक्शन करने के लिए हमें दिया हुआ है ये spinal column के, जिसके अंदर से गुजरती है हमारे स्पाइनल कॉर्ड। तो उसके जो रीजन हमने सीखे थे कि सर्विकल के रीजन में टोटल सेवन bones जो है वो प्रेजेंट है, ये सर्विकल का पोर्शन। फिर थोरासिक रीजन के अंदर टोटल ट्वेल्व जितने bones होते हैं। उसी तरह से लैम्बर रीजन के अंदर जो है टोटल रहते हैं कि ये जो थोरासिक पोर्शन आप देख सकते हैं कि ये वाला पूरा थोरासिक कि ये जो टोटल है ट्वेल्व, ये वाले हो गए सात। लैम्बर रीजन का ये जो पोर्शन वहाँ पे हो गए आपके पाँच बोन। फिर सैक्रम, तो सैक्रम जो है वो यहाँ पे एक पूरा सैक्रम और कॉसिक्स नीचे की ओर जो आप देख सकते हैं कि जो सबसे नीचे कि चाहे आप पोस्टीरियर बैक साइड से देखें या फिर लेटरल साइड व्यू देखें तो आपको ये वाला सैक्रम और ये कॉसिक्स।
तो कॉसिक्स के हो गए एक, तो आप समझो कि उसका आप टोटल करोगे तो ये टोटल आपको मिलेगा 26। तो ये जो spinal column है, Vertebral column है, उसके भी 26 bones हमने यहाँ पे जान लिए। आगे बढ़ते हैं लेक्चर के अंदर और सीखते हैं अब Ribs एंड Sternum के। तो Rib cage किस तरह से तैयार होता है, तो Rib cage के अंदर हमें पता है कि 12 pair of Ribs, total 12 pair है। अब इंडिविजुअल हम देखें तो टोटल 27 हो गई हमारी Ribs, तो 24 हो गई हमारी ये Ribs और ये एक Sternum, तो एक Sternum है और 24 हो गई Ribs. इस तरह से ये हो गए 25 bones. तो जो हमारा ये Rib cage है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Ribs, तो वो अच्छे से समझना जरूरी है। काफ़ी मोस्ट आईएमपी है ये पॉइंट कि यहाँ से एमसीक्यू के पूछे जाते हैं। तो Rib cage is the arrangement of ribs attached to the vertebral column and sternum in the thorax of the most vertebrates. कि जो वर्टिब्रेट्स जो है जितने भी, उनके अंदर जो Ribs होती है वो पीछे की ओर अटैच होती है Vertebral column के साथ, और आगे की ओर देखें तो ये जो Sternum होता है उसके साथ ये Ribs जो है वो अटैच होती है। तो it enclose and protect the vital organ such as the heart, lungs and great vessels. कि जो हमारी ब्लड वेसल्स है कुछ, कि जो लंग्स और हार्ट्स के साथ सबसे पहले अटैच होती है, लाइक पल्मोनरी आर्टरी है, पल्मोनरी वेन्स है, फिर उसमें से जो ऑर्टा निकलती है तो आर्टरीज एंड वेन्स वगैरह भी जो ये वाले पोर्शन में सभी को अच्छे से जो है वो प्रोटेक्ट करती है। तो उसके अंदर आप देखें तो टोटल 12 पेयर्स है Ribs के, तो वो हो गए 24 और एक Sternum, तो इस तरह से 25 होती है। तो अब एक और एमसीक्यू यहाँ पे पूछा जाता है एग्जाम के अंदर कि ट्रू Ribs कौन सी है। तो ट्रू Ribs मतलब कि ऐसी Ribs की जो पीछे की ओर अटैच है आपके spinal column के साथ, मतलब कि Vertebral column के साथ, और आगे की ओर अटैच है Sternum के साथ। तो ऐसे टोटल आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको ऐसे 7 Ribs मिलेगी कि जो ट्रू है, कि जो डायरेक्टली अटैच होती है आपके Sternum से, कि ये फर्स्ट वाली, फिर ये सेकंड, फिर ये थर्ड, फिर ये फोर्थ, ये फाइव एंड सिक्स और ये सेवन। तो जब ये आप सेवन अभी तक मैंने ये कलर से आपको दिखाई, तो ये सेवन Ribs को देखोगे तो वो डायरेक्टली अटैच होती है आगे की साइड ये Sternum को, और पीछे वो अटैच है हमारे Vertebral column के साथ। तो ऐसी Ribs की जो पीछे की ओर भी अटैच है और आगे की ओर भी डायरेक्टली Sternum के साथ अटैच है, उनको कहा जाता है ट्रू Ribs.
फॉल्स Ribs ऐसी है कि जो पीछे की ओर तो Vertebral column के साथ अटैच है, कि जो नंबर एट, नंबर नाइन और नंबर टेन है कि जो फॉल्स Ribs कहा जाता है। तो उसके लिए मैं ये वाला कलर लेता हूँ, तो आप देखो एट, नाइन एंड टेन के लिए कि जो फॉल्स Ribs कही जाती है, तो ये Ribs देखो यहाँ पे, तो वो कौन सी रिब्स से अटैच है, तो नंबर सात पे है, आगे Sternum के साथ वो अटैच नहीं है। उसी तरह से नौ नंबर का भी आप देखो तो वो आठ नंबर वाली से अटैच है और जो दस नंबर वाली रिब है वो अटैच होती है नंबर नौ से। उसी तरह से ये साइड भी आप देखो कि ये नंबर सेवन से जुड़ी है आठ वाली, नौ वाली जो है वो एट से जुड़ेगी और जो दस वाली है, दस नंबर वाली वो जुड़ेगी नंबर नाइन के साथ। तो ये जो तीन Ribs हैं उनको फॉल्स Ribs कहा जाता है कि जो आगे की ओर Sternum के साथ अटैच नहीं होती बट एक दूसरे के साथ अटैच होती है और पीछे की ओर वो Vertebral column के साथ अटैच है। फिर उसके अलावा बाकी की दो Ribs ऐसी है कि जिनको कहा जाता है कि फ्लोटिंग Ribs. फ्लोटिंग Ribs ऐसा नाम उनको क्यों दिया गया? क्योंकि वो फ्लोट करती है, वो आगे की ओर जो है वो ना ही किसी Ribs के साथ अटैच है और ना ही Sternum के साथ, सिर्फ पीछे की ओर उनका अटैचमेंट है। आप देख सकते हैं कि ये बारह नंबर का और ये इलेवन नंबर की Ribs. तो ये दोनों Ribs ऐसे हैं कि जो किसी भी प्रकार के Ribs के साथ अटैच नहीं है कि जिनको हम कहते हैं फ्लोटिंग, कि वो फ्लोट करती है, एक ही साइड उनकी अटैचमेंट है, दूसरी साइड उनकी अटैचमेंट अवेलेबल नहीं है। तो ये एक एमसीक्यू के वेरी वेरी मोस्ट टाइम पे pin points about the ribs and sternum. फिर बात आती है Auditory ossicles की जो टोटल छः है। तो एक हमें पता है कि हमारे दो कान हैं, एक लेफ्ट साइड और एक राइट साइड। तो राइट साइड के ईयर में भी ये तीन ऑसिकल्स और लेफ्ट साइड के ईयर में भी ये तीन ऑसिकल्स। तो इस तरह से three plus three, three plus three is equal to छः होते हैं। तो ये तीन है, एक Malleus है, एक Incus है और ये वाला Stapes की जो सबसे स्मॉलेस्ट है बोन ऑफ our body की, ये Stapes बोन, ये वाला Incus और ये Malleus. तो the auditory ossicles are the three smallest bone in the human body, the malleus, the incus and the stapes. तो एक हो गया आपका Malleus, Incus और ये Stapes. The six auditory ossicles of both ear, क्योंकि हमारे दो कान हैं हमें पता है, तो यहाँ पे होगा ये थ्री प्लस थ्री की थ्री bones तो है बट हमारे दो ईयर है, इसलिए three plus three is equal to total छः ये Auditory ossicles होंगे।
Malleus दो, Incus भी दो और Stapes भी दो। तो इस तरह से ये टोटल छः Auditory ossicles. और आखिरी जो है वो हमारा Hyoid Bone. तो ओनली वन सिंगल ये वाला यहाँ पे जो आप देख सकते हैं this one, और उसको यहाँ पे नीचे हम जूम करके देखें तो ये वाला ये जो बोन तैयार होता है जो आप देख सकते हैं that is a hyoid bone की जो ओनली वन है। और ये एमसीक्यू के लिए आपके लिए very very most time पे पिन पॉइंट बनता है एग्जाम के लिए। The hyoid bone की जिसको lingual bone और tongue-bone भी कहा जाता है, ये मैं पॉइंट आपके लिए ज़रूर से हाईलाइट करूंगा कि जो आप रिकॉर्ड बुक के अंदर खास नोट डाउन कर लीजिए, lingual bone और tongue-bone की जिसको कहा जाता है hyoid bone and is a horseshoe shape. तो ये भी एक और इम्पोर्टेंट एमसीक्यू बनेगा कि हॉर्स शू शेप बोन कौन सा है आपके बॉडी के अंदर, तो that is a hyoid bone. Hyoid bone is the only one single bone which have a horseshoe shape shape and situated in the anterior midline of the neck between the chin and the thyroid cartilage. कि जो थायराइड का जो कार्टिलेज आता है वहाँ पे ये प्रेजेंट है हमारा hyoid bone. At rest it lies at the level of the base of the mandible in front and in the third cervical vertebrae behind. तो ये था detail about the hyoid bone की जो मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के लिए। तो इसके पिन पॉइंट आपको याद रखने कि उसका लोकेशन कहाँ पे है, उसका शेप कौन सा है, तो ये हायोइड शेप, उसके दो अलग अलग नाम के लिंगुअल एंड hyoid bone, और रेस्ट के समय में उसका जो लेवल होता है मैंडिबल के पास in front and third cervical का जो रीजन है Vertebral column के अंदर की जो सी थ्री पोर्शन हम कहते हैं वहाँ तक ये पहुँचता है। तो ये था only one single bone that is a hyoid bone. और ये बोन की कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि ये किसी भी बोन के साथ जॉइंट नहीं होता, ये है ओनली सिंगल और वो जो है वो किसी भी दूसरे बोन के साथ अटैच नहीं है, not attach. तो ये एक पॉइंट और हम यहाँ पे लिख सकते हैं, not attached to any other bone. तो ये पॉइंट आप खास याद रख सकते हैं कि hyoid bone है वो दूसरे किसी भी बोन के साथ अटैच नहीं है, ये ओनली सिंगल ही है। ओके, तो ओनली वन सिंगल, किसके किसी भी साथ जॉइंट नहीं है, किसी भी बोन के साथ वो कनेक्ट नहीं है, ओनली सिंगल बोन।
तो ये हमने सीखा Axial skeleton. नेक्स्ट जो हमें सीखना है वो है Appendicular skeleton की, जो हमने देखा कि इस 80 जितने बोन एक्सियल के हैं और दूसरे जो 126 है वो है एपेंडिकुलर, उस तरह से टोटल 206 होते हैं। तो 80 जितने bones का तो हमने अच्छे से हिसाब लगा दिया ये वीडियो लेक्चर के अंदर। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर ये जो 64 अपर और लोअर 62 करके जो टोटल 126 होते हैं Appendicular skeleton के bones, वो हम डिटेल में सीखेंगे पार्ट थ्री के अंदर और टोटल हिसाब लगेगा फिर हमारा 206 bones का ऑफ the human body. तो हम कर रहे हैं मानव कंकाल तंत्र के बारे में विस्तार से चर्चा। आपने सीखा पार्ट टू में Axial skeleton. एक्सेस करिए स्टडी मटेरियल हमारा, video lecture on test series on app PharmaRocks. WhatsApp groups भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. Good luck and all the best. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।